नमस्कार, आप देख रहे हैं VK Knowledge Electrical। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आईटीआई में एडमिशन की प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है। जो भी बच्चे प्रवेश लेना चाहते हैं, प्रवेश से पहले इस वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि ITI admission की संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सेशन 2022-23 एक वर्ष के लिए और सेशन 2022 से 24 दो वर्ष ट्रेड के लिए एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। मैं राजस्थान की बात कर रहा हूँ। कंप्लीट प्रोसेस क्या है, आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, कौन सी ट्रेड सेलेक्ट करनी है और कैसे कैसे सेलेक्ट करनी है, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो कंप्लीट आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, अपने दोस्तों को भी इसे फॉरवर्ड कर दीजिए जो भी बच्चे इंटरेस्टेड है और एडमिशन लेना चाहते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल सरकारी आईटीआई का ही चयन करें। जब सरकारी आईटीआई में एडमिशन नहीं होगा तो हमें प्राइवेट आईटीआई की तरफ जाना होगा। वहाँ से आप करना चाहें तो अलग बात है, ना करें तो भी कोई बात नहीं। आइए ज़रा हम गवर्नमेंट आईटीआई में एडमिशन की बात करते हैं। आईटीआई प्रवेश परीक्षा की मैं बात कर रहा हूँ, सॉरी प्रवेश की ही बात कर रहा हूँ, परीक्षा तो होती नहीं है। सेशन 2022-23 और सेशन 2022 से 24, वन ईयर ट्रेड वाले भी है, टू ईयर ट्रेड वाले भी है। कौन कौन सी वन ईयर की होती है, कौन कौन सी टू ईयर की, ये भी मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको मैं बता दूं, इसके लिए जो क्राइटेरिया होता है वो क्या है। देखिए, अलग-अलग ट्रेड जो होती है उनकी क्वालिफिकेशन होती है, लेकिन मोस्ट ऑफ क्वालिफिकेशन जो है ना वो है एज। 14 वर्ष आपके कम से कम कंप्लीट इसमें हो जाने चाहिए। 14 वर्ष से अधिक आयु इसमें एडमिशन ले सकते हैं। लास्ट 14 से वैसे 40 ईयर तक होती है, लेकिन मैक्सिमम 40 वाला तो कोई नहीं होता। तो कम से कम आपके 14 वर्ष कंप्लीट हो जानी एज आवश्यक होती है। 1 जुलाई के अकॉर्डिंग ये लिया जाता है, ठीक है। और एनसीवीटी एससीवीटी दोनों की मैं बात कर रहा हूँ, और हो सके तो एनसीवीटी में ही एडमिशन लेवें, ठीक है। और मैं बात कर रहा हूँ गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान की। राजस्थान से यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। फॉर्म आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन भरना है और वो आपको S S O dot Rajasthan govt dot in पर भरना है। ई मित्र से भर सकते हैं आप, कोई भी ई मित्र वाला भर देगा या आप खुद भी अपने मोबाइल से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म की देखो डेट क्या है दोस्तों, मैं आपको बता दूं तो फॉर्म जो है ना वो ऑनलाइन स्टार्ट हो चुके हैं।
ऑनलाइन एप्लीकेशन जो इसका है वो ई मित्रा के थ्रू भरेंगे तो 31 मई 2022 से फॉर्म इसके स्टार्ट हो चुके हैं। और जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है दोस्तों वो है आपकी 8 जुलाई 2022। तो काफ़ी लंबा वक्त है आपके पास, लगभग डेढ़ महीने का समय है। आप आराम से सोच समझ करके फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले बता दूं ऑनलाइन जो फॉर्म की फ़ीस है ना वो कितनी है। तो जो S C S T reserve के कैंडिडेट्स होते हैं उन बच्चों से एक सौ पचहत्तर रुपये फ़ीस ली जाएगी, जबकि बाकी जितने भी है यानी अनरिजर्व, ओ बी सी या ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट, तो इनसे दो सौ रुपये की फ़ीस ली जाएगी। ठीक है, अब जो एडमिशन का लिंक होता है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, ताकि आप वहां जाकर क्लिक करें और आपको जो है वो सारी जानकारी यहां से मिल जाएगी। ठीक है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करें, आपको लिंक मिल जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसके लिए और जो फाइनल क्राइटेरिया है और डेट जो है वो मैं आपको बता दूं। 31 मई से 8 जुलाई फॉर्म का क्राइटेरिया रहेगा भरने के लिए डेट का। ठीक है, और उसके बाद में देखिए इसमें कुछ जो मेरिट लिस्ट बनेगी, क्योंकि गवर्नमेंट आईटीआई में मेरिट बेस पे सिलेक्शन होता है। ठीक है ना, कोई इसके लिए वो रिटर्न एग्जाम वगैरह नहीं होता है। तो सबसे पहली जो मेरिट लिस्ट आएगी ना, ये मेरिट लिस्ट जारी होगी 13 जुलाई को। 13 जुलाई से आप जो है वो अपना मेरिट लिस्ट चेक कर सकते हैं कि आप कहाँ हैं, और जितनी सीटों के अकॉर्डिंग आप अगर टॉप रेंज में आते हैं तो आपका सिलेक्शन यानी आपको वो आईटीआई जो है वो मिल जाएगा जो आपने चूज किया था। ठीक है, और इस पर देखिए आगे जो दे रहा है वो है फिर ऑनलाइन प्रवेश हेतु प्रथम सीट आवंटन, ये भी आपको चेक कर सकते हो ऑनलाइन, यानी जो सीट अलॉटमेंट है वो कब से होगा, तो सीट अलॉटमेंट जो है वो आपको 18 जुलाई 2022 से हो जाएगा, फर्स्ट सीट अलॉटमेंट जो है वो, क्योंकि कई बच्चे चॉइस भरते हैं और अगर फर्स्ट टाइम आपको अपना चॉइस नहीं मिलता है तो आपको एक सेकंड अपॉर्चुनिटी उसमें और मिलता है। जैसे ही आपको फर्स्ट सीट अलॉटमेंट हो जाता है ना, उसके बाद में आपको कंप्लीट फीस, जो ट्रेनिंग की फ़ीस होती है वो एंड डॉक्यूमेंट जमा कराने होंगे। ठीक है, फीस कितनी है तो ध्यान रखना, पहले साल जो फीस लगेगी वो चौंतीस सौ दस रुपये है।
एक वर्ष की ट्रेड है उनसे भी इतने ही लिए जाएंगे, दो वर्ष की जिनकी ट्रेड है उनका भी यही लिया जाएगा। सेकेंड ईयर में आपको अलग से देनी पड़ेगी और सेकेंड ईयर की जो फीस होगी वो लगभग चौबीस सौ रुपये के आसपास होगी, थोड़ी कम होती है। फर्स्ट ईयर में कुछ रजिस्ट्रेशन शुल्क और इस नाम से जो है वो ज़्यादा लिया जाता है। तो ये फीस और डॉक्यूमेंट जो है ना, आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जमा करवाने हैं। इसके लिए जो आपकी डेट है वो 18 जुलाई से 25 जुलाई है, यानी 18 जुलाई से जिस दिन आपको सीट अलॉटमेंट होती है आप उसी दिन आईटीआई में जा सकते हैं और यहाँ से 25 जुलाई 2022 तक आप जो है वो करवा सकते हैं, आपका डॉक्यूमेंट जमा करा सकते हैं और फीस। अगर 25 जुलाई तक नहीं करवाए तो ध्यान रखना फर्स्ट अपॉइंटमेंट आपका चला जाएगा, जो भी आपको सीट अलॉटमेंट हुआ है वो, ठीक है। और उसके बाद में सेकंड अगर बच भी जाती है सीट अलॉटमेंट तो 26 जुलाई से, यानी 25 जुलाई तक जिन बच्चों ने एडमिशन ले लिया ठीक है, उसके बाद में सेकंड सीट अलॉटमेंट जो होगा वो आएगा और सेकंड सीट अलॉटमेंट जो है वो 26 जुलाई 2022 को होगा, ठीक है। 26 जुलाई जैसे ही अलॉटमेंट होता है तो आप फीस जमा करा सकते हैं और जो सेकंड की फ़ीस और डॉक्यूमेंट की डेट रहेगी वो 26 जुलाई से 30 जुलाई 2022 तक है। यानी दो अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी, एक अगर आप छोड़ देते हैं तो भी दूसरे में मौका आपको फिर मिल जाएगा। मान लीजिए इस पहले में आपका नंबर आया था और आप किसी कारणवश नहीं गए तो आप दूसरे वाले डेट में भी जा सकते हैं, ऐसा कोई इश्यू नहीं है। लेकिन मैं ये कहूँगा कि अगर फर्स्ट सीट में आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आप फर्स्ट टाइम ही वहाँ पर जाएँ। और उसके बाद में जो आपकी रेगुलर क्लासेज जो है वो कब से शुरू होगी, तो जो रेगुलर क्लासेज है वो एक सितंबर 2022 से स्टार्ट हो जाएगी। तो ये है दोस्तों ऑनलाइन डेटा कंप्लीट जितना भी आप इसमें से चाहते हैं। अब देखिए फॉर्म भरना कैसे है। फॉर्म भरने से पहले अपने आसपास की जितने भी है, जैसे मान लीजिए कोई हनुमानगढ़ से बिलोंग करता है तो आपको मैं लिंक दे रहा हूँ ना, इस लिंक पर आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, तो वहाँ से आप अपनी आईटीआई मतलब गवर्नमेंट आईटीआई सर्च अपने ज़िले में गवर्नमेंट आईटीआई में, उसमें आप ट्रेड सेलेक्ट कर सकते हैं और सर्च कर सकते हैं कि वहाँ कितनी सीटें खाली हैं। तो जब फॉर्म भरो उस समय आपसे चॉइस पूछी जाएगी, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। तो वो जो चॉइस आप सेलेक्ट करोगे ना, उस चॉइस में आपको वन टू थ्री ऐसे करके दो से तीन जो है वो क्रमांक देने हैं। ट्रेड सेलेक्ट करनी है। दो वर्षीय ट्रेड के लिए इलेक्ट्रीशियन सबसे बेटर रहेगा। हालांकि इस पर मैं आपको एक अलग से वीडियो दे दूंगा कि आईटीआई किस ट्रेड से की जाए ज़्यादा अच्छी मानी जाती है, तो इसके लिए मैं आपको अलग से वीडियो दूंगा। फिलहाल के लिए जानकारी इतनी ही थी। कोई और जानकारी अगर आपको चाहिए तो उस डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। फर्स्ट ऑफ ऑल दोबारा सुन लीजिए, ई मित्र से फॉर्म अप्लाई करना है। फॉर्म अप्लाई करने से पहले अपने आसपास की गवर्नमेंट आईटीआई सर्च करें, वहाँ कितनी सीटें खाली पड़ी है वो भरें और सब आप डेटा जो है वो पता कर सकते हैं। सीट अलॉटमेंट वगैरह सब ऑनलाइन होगी, आपको उसमें पता लग जाएगा। मेरिट बेस पे सिलेक्शन होगा। 70% या इससे ऊपर जितने भी मार्क्स वाले होते हैं उन बच्चों को लगभग अपनी चॉइस मिल जाती है। एक से अधिक चॉइस भरें, ये आप ज़रूर ध्यान रखें। तो ये था डेट शीट एडमिशन की, 1 ईयर के लिए, 2 ईयर के लिए, 2 सेशन की इसमें अभी तक डिटेल है और कौन सी ट्रेड सेलेक्ट करें इस पर आपको एक अलग से वीडियो दे देंगे। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अपने दोस्तों को फॉरवर्ड ज़रूर करें। बहुत धन्यवाद।